om shanti आज छः जून है तो आइए सुनते हैं मीठे प्यारे बाबा के मीठे मीठे महावाक्य मुख्य आठ पॉइंट्स। पहला पॉइंट है, बाबा ने कहा कि तुम बच्चे सहज योगी हो और निरंतर योगी। सहज योगी माना जिनको योग में कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती, सहज ही सहज इनका योग लग जाता है। और दूसरा निरंतर योगी, निरंतर, बिना अंतर के, ये नहीं कि कभी योग लगा कभी टूटा, कभी लगा कभी टूटा, नहीं, इस खेल से परे तो हो गए निरंतर योगी। तो ये बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिए हैं कि आप सहज योगी हो और निरंतर योगी हो। और जो सहज योगी होगा और निरंतर योगी होगा उसकी विशेषता पहले क्या होगी? सबसे पहले वो आत्मा स्वराज्य अधिकारी होगी। स्वराज्य, उसको स्वयं पर माना अपनी कर्मेंद्रियों पर संपूर्ण राज्य होगा। उसके संकल्प भी कभी कर्मेंद्रियों द्वारा धोखा नहीं देंगे। कभी थोड़ा भी देवाभिमान आया ना तो जोश या क्रोध तो आ ही जाता है। लेकिन जो स्वराज्याधिकारी आत्मा होती है वो कैसी होगी? निरअहंकारी और सदा ही निर्माण चित्त, नम्र भाव वाली होगी और निर्माण के कार्य करने वाली, मतलब प्लानिंग बुद्धि होगी। ठीक है, तो ये देखो निरंतर योगी सहज योगी बनने के कारण आत्मा के अंदर कितनी क्वालिटीज आ जाती हैं। स्वराज्य अधिकारी बन जाता है, कर्मेंद्रिय जीत बन जाता है, देवभान से मुक्त होता जाता है, निरहंकारी बनता जाता है, निर्माणचित बनता जाता है और माया जीत जगत जीत भी वही बनता है। ठीक है, तो हमें क्या बनना है? सहज योगी, निरंतर योगी। हमारे व्यवहार में भी वो जोश, क्रोध या आवेश दिखाई ना दे, इससे भी परे निर्माण चित्त आत्मा। ये सहज योगी और निरंतर योगी आत्मा की निशानी है। दूसरा पॉइंट है, बाबा ने कहा लाइट हाउस बन जाओ। लाइट हाउस कहाँ होता है? जो शिप्स होते हैं ना, शिप जहाज, उनको रास्ता दिखाने वाला, दिशा निर्देश करता है। तो हम भी क्या हैं? इस दुनिया रूपी भव सागर में हर एक आत्मा के लिए लाइट हाउस है। उनको दिशा निर्देश दिखाने वाले, मन सही दिशा कौन सी है जीवन की, कैसे जीवन में चलना चाहिए, ये कार्य हमारा है। के लिए हमें हर पल मन बुद्धि से लाइट फैलाते रहना है। ठीक है, किसी भी बात में भयभीत नहीं होना है।
ठीक है, तीसरा पॉइंट है, बाबा कहते बाबा हर एक फूल को देखते हैं, माना हर एक आत्मा को देखते हैं। बाबा ने आज बच्चों की तुलना फूल से की है। तो बाबा बच्चों को देखते हैं, कई बच्चे बाबा से मिलने के लिए बहुत तड़पते हैं, तड़प तड़प कर बाबा से मिलने आते हैं। तो बाबा कहते कि ऐसे बच्चे तो बहुत फर्स्ट क्लास होते हैं, ऐसे बच्चे फिर बहुत ऊंच पद के अधिकारी भी बन जाते हैं। तो कहते कई बच्चियां ऐसी हैं बांधेली, घर में मार भी खाती हैं, कहती है शिव बाबा हमारी रक्षा करो। तो बाबा कहते बच्चे ये द्रौपदी का जो मिसाल है तुम बच्चों का ही है। तुम बच्चे हमेशा बाप को ऐसे संगम पे पुकारते हो तो बाबा बचाने के लिए आते हैं। तो बाबा कहते बच्चे तुम अपने जो पति लोग हैं उनको भी भूं भूं करते रहो, माना ज्ञान सुनाते रहो। बाबा कहते बोलो कि काम महाशत्रु है, इसको जीतेंगे तो विश्व के मालिक बन जाएंगे। बाबा कहते कई बार क्या होता है, अबलाओं के बोल लग भी जाते हैं, सामने वाली आत्मा ठंडी पड़ जाती है, फिर कहती है अच्छा भले तुम जाओ, मेरी तकदीर में नहीं है, तुम जाओ। लेकिन बाबा कहते कई बार कहीं उल्टा भी होता है, कई स्त्रियां भी ऐसे विकारों के पीछे बहुत हंगामा भी करती हैं, ऐसे शूर्पणखा और पूतना की तरह है। तो उनको पुरुषों को फिर भूं भूं करना पड़ता है, उनको ज्ञान सुनाना पड़ता है। ऐसे बाबा कहते किस्म किस्म के बच्चे हैं। बाबा कहते कई कन्याएं भी होती हैं जो कांटा बन जाती हैं, क्योंकि अपनी पूरी जन्मपत्री बाबा को बताते नहीं, सच सुनाते नहीं, तो झूठ तो चल ना सके, झूठ अंदर अंदर महामारी बन जाता है। माना एक छोटी सी बात भी कोई होगी गलत खराब, लेकिन अगर समय भी बाबा को नहीं बताएंगे तो वो फिर क्या बन जाती है, बड़ी बात महामारी बन जाती है, फिर आत्मा को डुबो देती है। इसलिए बाबा कहते बाबा को अपना सच्चा चार्ट जरूर देना चाहिए। चौथा पॉइंट है, बाबा कहते सर्विस नहीं करेंगे तो अच्छा फूल कैसे बनेंगे। हर एक अपने दिल से पूछो कि मैं किस प्रकार का फूल हूँ, किस प्रकार का माली भी हूँ। तो बच्चों को विचार सागर मंथन करना चाहिए। बाबा कहते जो अच्छे अच्छे फूल होते हैं उन्हों को देख तो बाबा बहुत खुश होते हैं। उनकी चलन तो बहुत रॉयल होती है, बहुत अच्छा पुरुषार्थ करते हैं, जैसे कि गुलाब के फूल की माफिक। कई तो बाबा कहते जंगल के जैसे कांटे के कांटे रह जाते हैं। तो ऐसे बच्चों से अपने आप को बचाना चाहिए, खबरदारी रखनी चाहिए, ऐसे के संग में नहीं जाना चाहिए।
पांचवा पॉइंट है, बाबा कहते एक एक कांटे को फूल बनाने में बड़ी मेहनत लगती है। कोई तो फूल बनना चाहते ही नहीं है, कांटा ही पसंद करते हैं। आंखों की वृत्ति बहुत गंदी रहती है, दृष्टि बहुत गंदी रहती है। तो बाबा कहते यहाँ आते हैं तो भी उनमें खुशबू नहीं आती, मतलब बाबा के सामने जाकर भी आत्मा इतना बदल नहीं पाती स्वयं को। बागवान चाहते हैं कि मेरे आगे फूल बैठने चाहिए तो अच्छा है, जिनको देख के मैं खुश होता हूँ। बाबा कहते देखता हूँ ना कि इनकी वृत्ति कैसी है, इनकी नज़र में क्या है, कोई फॉल्ट तो नहीं है, माना इनकी दृष्टि वृत्ति कैसी है। बाबा एक एक बच्चे को देखते हैं, ये मेरे फूल हैं तो किस प्रकार के फूल हैं, इनमें कितनी खुशबू है, कांटे से फूल कितना बने हैं, खुद को कितना परिवर्तन कर रहे हैं, कितना ये पुरुषार्थ करते हैं, कितना योग में ठहर सकते हैं, ठहर सकते हैं कि नहीं ठहर सकते हैं, इनके कितने पाप कटे हैं, कितने अभी बाकी हैं, कितना ये औरों को आज़ाद करते हैं विकारों के चंगुल से, कितना इनके अंदर उमंग है, उल्लास है, जोश है, कितनी मेहनत करते हैं, बाबा सारा चेक करते हैं। छठा पॉइंट है, बाबा कहते बागवान आते हैं तो बाबा क्या है, बागवान है, हम सब आत्मा क्या है, बाबा के बगिया के फूल हैं। तो बाबा कहते मैं आता हूँ तो एक एक बच्चे को देखता हूँ, उसको श्रृंगारता हूँ, गुण भरता हूँ और कहता भी हूँ बच्चे तुम्हारे में ये खामियां हैं, खबरदार रहो, खामियों को निकालो, अगर अभी खामियां नहीं निकालेंगे तो बहुत पछताना पड़ेगा। तो बाबा कहते मैं तुमको आया ही हूँ लक्ष्मी नारायण बनाने के लिए, तो उनके बदले तुम नौकर क्यों बनते हो? अपनी जांच नहीं कर सकते? अपने अच्छे से जांच करो, तुम इतना लायक बनो। कांटे से फूल बनना चाहिए ना, जंगल के कांटे क्यों रह जाते हो? तो अपने को अच्छे पुरुषार्थ के लिए तैयार करो। सातवां पॉइंट है, बाबा कहते बच्चे देह अभिमान में बहुत आ जाते हैं और देहमान तो बड़े से बड़ा कांटा है। तो बाबा ने देखा कि कई बच्चों की दृष्टि बहुत कामी है, कईयों की सेमी कामी है, कई तो नए नए ऐसे हैं पहले बहुत अच्छा अच्छा चलते हैं, फिर समझते हैं कि विकार में यहाँ नहीं जाना पड़ेगा और हम पवित्र नहीं रह पाएंगे, तो फिर शुरू शुरू में आते हैं शमशानी वैराग्य के कारण और बाद में छोड़ देते हैं क्योंकि वृत्ति गंदी रहती है, इतना शुद्ध बन नहीं सकते हैं। तो बाबा कहते हैं यहाँ जिनको अच्छा अच्छा फूल समझ बागवान के पास लाते हैं और समझते हैं अच्छा है, वो भी कई बार चले जाते हैं। मतलब बाबा से मिलने के बाद भी कई आत्माएं चली जाती हैं। तो बाबा कहते हैं हर आत्मा का अपना अपना पार्ट है ना, कोई तो सुधार कर लेते हैं, कोई के अंदर तो 10-20% भी सुधार नहीं आता है, जैसे कि तैसे रह जाते हैं। तो बाबा कहते मेरे पास अच्छे अच्छे फूल लाओ, मुरझाए हुए फूल मत लाओ।
आठवां पॉइंट है, बाबा कहते बाप की नज़र उन बच्चों में पड़ती है जिनकी बहुत अच्छी खुशबू है, खुशबूदार फूल है, और जो अनेकों को कांटे से फूल भी बनाते हैं, सर्विस करते हैं, और उनके अंदर देहाभिमान बिल्कुल नहीं है, उनकी दृष्टिवृत्ति गंदी नहीं है, आंखें धोखा नहीं देती हैं, ऐसे बच्चों पर बाबा की नज़र पड़ती है। तो बाबा कहते बच्चे फूल बन जाओ, तुम बच्चों को बहुत होशियार माली बनना है, माना अन्य आत्माओं का भी कल्याण करना है, ऐसा माली बनना है। अन्य आत्माओं की जो जोत बुझ चुकी है, जो आत्माएं कांटे समान बन चुकी हैं, उनको ज्ञान देकर फूल बनाकर बाबा के सामने लाना है। ठीक है, ओम शांति।